Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Medical Medics. Today the topic of our discussion is development of the middle ear. जब हम Middle ear की बात करते हैं तो इसके कुछ कंपोनेंट्स आते हैं। सबसे पहले एक हमारे पास ट्यूब प्रेजेंट होती है जिसको हम बोलते हैं ऑडिटरी ट्यूब। ये ऑडिटरी ट्यूब हमारे Middle ear को कनेक्ट कर रही होती है नेजोफेरिंग्स के साथ। नेजोफेरिंग्स के साथ कनेक्ट करने वाली एक ट्यूब होती है जिसको हम बोलते हैं ऑडिटरी ट्यूब, यानी यूस्टेकियन ट्यूब भी हम इसको बोलते हैं। उसके अलावा एक कैविटी होती है जिसको हम मेन जो Middle ear की कैविटी होती है जिसको हम बोलते हैं टिम्पैनिक कैविटी। उसके अलावा थ्री ओसिकल्स ओसिकल्स प्रेजेंट होते हैं, थ्री ओसिकल्स। एक होता है हमारे पास मेलियस, मेलियस, उसके अलावा इंकस, तीसरे नंबर पे हमारे पास आता है स्टेपीज। उसके अलावा बात करें तो दो मसल्स प्रेजेंट होते हैं छोटे छोटे से। एक होता है हमारे पास टेंसर टिम्पेनी मसल और एक होता है हमारे पास स्टेपीडियस का मसल, स्टेपीडियस का मसल। तो सबसे पहले हम इन दो स्ट्रक्चर्स की डेवलपमेंट की बात कर लेते हैं, ये ऑडिटरी ट्यूब और जो टिम्पैनिक कैविटी है इसकी डेवलपमेंट को देखते हैं। अब इस डायग्राम के अंदर हम देख सकते हैं कि ये वही हमारा जहाँ पे हमारे पास जब हमने Inner ear की डेवलपमेंट की बात की थी तो हमने कहा था कि यहाँ पर हमारे पास हाइंड ब्रेन प्रेजेंट होता है। हाइंड ब्रेन की दोनों साइड पर ओटिक वेसिकल अपीयर हुए थे। इस ओटिक वेसिकल के कॉडल साइड पर हमें पता है कि हमारे पास फ्रिंजल आर्चेस डेवलप हो रही होती हैं। तो फर्स्ट जो फ्रिंजल पाउच होता है, यहाँ पे हमारे पास फर्स्ट फ्रिंजल पाउच प्रेजेंट है। इस फर्स्ट फ्रिंजल पाउच से ही हमारे पास फॉर्मेशन हो रही होती है ये टिम्पैनिक कैविटी की, उसके अलावा जो ऑडिटरी ट्यूब होती है उसकी। अब कैसे फॉर्मेशन होती है कि जो फर्स्ट फ्रिंजल पाउच है वो हमारे पास एक रिसेस की फॉर्मेशन करवाता है जिसको हम बोलते हैं ट्यूबोटिम्पैनिक रिसेस। ये ट्यूबोटिम्पैनिक रिसेस आगे जाकर डिवाइड हो जाती है दो पार्ट्स के अंदर, दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड होगी। इसका ये जो डिस्टल पोर्शन होता है ये ज़्यादा प्रोलिफरेट करता है, यानी ज़्यादा एक्सटेंड कर जाता है। ये हमारे पास फॉर्मेशन करवाता है टिम्पैनिक कैविटी की, यानी जो Middle ear की मेन कैविटी होती है वो हमारे पास फॉर्म हो जाती है इस ट्यूबोटिम्पैनिक रिसेस से। उसके अलावा ये ये जो ट्यूबोटिम्पैनिक रिसेस का प्रॉक्सिमल पार्ट होता है वो हमारे पास फ्रिंज फ्रिंगो टिम्पैनिक ट्यूब की फॉर्मेशन करवाता है। इसी फ्रिंगो टिम्पैनिक ट्यूब को हम बोलते हैं ऑडिटरी ट्यूब और यहाँ पे यूस्टेकियन ट्यूब। ये कनेक्ट कर रही होती है Middle ear की कैविटी को जो हमारे पास नेजोफेरिंग्स होता है उससे कनेक्ट कर रही होती है। इसीलिए हम इसको फ्रिंगो फेरिंग्स से आया और टिम्पैनिक Middle ear की कैविटी, तो इसीलिए हम इसको फ्रिंगो टिम्पैनिक ट्यूब भी बोलते हैं। ये ट्यूब हमारे पास ये proximal part of tubo tympanic recess से बनेगी और जो डिस्टल पार्ट था उससे हमारे पास टिम्पैनिक कैविटी बन जाएगी।
नेक्स्ट हम जो जो थ्री ओसिकल्स पढ़े थे उनकी डेवलपमेंट की बात कर लेते हैं। जो थ्री ओसिकल्स हैं इनमें से जो पहले दो ओसिकल्स हैं यानी मैलियस और इनकस, ये हमारे पास बनते हैं from the first pharyngeal arch, यानी फर्स्ट फरेंजियल आर्च से हमारे पास फॉर्मेशन होती है मैलियस एंड इनकस की। उसके अलावा जो स्टेपीज होता है इसके दो जगह से ओरिजिन होता है। जब हम स्टेपीज के स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो कुछ इस तरह से इसका स्ट्रक्चर होता है जिसमें ये हेड होता है, ये हमारे पास दो क्रूस होते हैं और ये फुट प्लेट होती है। फुट प्लेट की भी आगे दो पोर्शन होते हैं, एक इसकी बेस होती है और एक इसकी सुपीरियर सरफेस होती है। यानी फुट प्लेट के हमारे पास दो पार्ट होते हैं, एक इसकी बेस होती है और एक इसका आउटर रिम होता है। तो जब इसका जो हेड होता है, क्रुस होता है, और जो फुट प्लेट की बेस वाला पोर्शन होता है, ये बेसिकली हमारे पास न्यूरल क्रेस्ट सेल्स से डिराइव होते हैं, यानी neural crest cells from the second pharyngeal arch. जो मेलियस एंड इनकस थे वो फर्स्ट फरेंजियल आर्च से आए थे, और ये जो थ्री पोर्शन ऑफ जो हमारे पास स्टेपीज है ये डेवलप होते हैं neural crest cell from the second pharyngeal arch. इसके अलावा जो आउटर रिम होता है, इसका आउटर रिम स्टेपीज का वो डिराइव होता है फ्रॉम द मीजोडर्म, मीजोडर्म से ये डेवलप होता है। नेक्स्ट हम इन दो मसल्स की बात कर लेते हैं। अब ये जो दो मसल्स हैं जिसमें से हमारे पास जो पहला मसल है that muscle is the tensor tympani muscle. ये मसल डिराइव होता है from the first pharyngeal arch से। फर्स्ट फरेंजियल आर्च से हमारे पास टेंसर टिम्पनाई डिराइव होता है, और जो स्टेपिडियस का मसल है ये डिराइव होता है from the second pharyngeal arch. S से स्टेपिडियस और एस से ही हमारे पास सेकंड फरेंजियल आर्च होती है। इसके अलावा इनकी नर्व सप्लाई की बात करें तो हमें पता है कि जो फर्स्ट फरेंजियल आर्च होती है इसकी नर्व सप्लाई होती है fifth nerve, fifth cranial nerve जिसको हम बोलते हैं ट्राइजेमिनल नर्व। और जो सेकंड फरेंजियल आर्च होती है इसकी नर्व सप्लाई होती है from the seventh cranial nerve या फिर फेशियल नर्व। नेक्स्ट एक और पॉइंट आता है कि जब हम मेस्टोइड सेल्स की, मेस्टोइड एक कैविटी होती है, मेस्टोइड कैविटी प्रेजेंट होती है टिम्पेनिक कैविटी के पोस्टीरियर एस्पेक्ट पर। एक मेस्टोइड कैविटी प्रेजेंट होती है जिसके अंदर हमारे पास मेस्टोइड एयर सेल्स होते हैं। मेस्टोइड कैविटी वो हमारे पास ड्राइव होती है फ्रॉम द टिम्पेनिक कैविटी, यानी टिम्पेनिक कैविटी की ही एक हमारे पास एक्सटेंशन जाती है टेम्पोरल बोन के अंदर, उस एक्सटेंशन को हम कहते हैं मेस्टोइड कैविटी। इस मेस्टोइड कैविटी के अंदर हमारे पास मेस्टोइड एयर सेल्स प्रेजेंट होते हैं जो कि टू वीक्स, टू ईयर्स की एज के अंदर डेवलप होते हैं। तो ये एक एक्स्ट्रा बात लिखी हुई थी। तो इस तरह से हमारे पास Middle ear की डेवलपमेंट कंप्लीट होती है। नेक्स्ट पार्ट की वीडियो के अंदर हम एक्सटर्नल ईयर की डेवलपमेंट की बात करेंगे। If you like this video then kindly share it with your friends and subscribe to my channel.